स्वागत है दोस्तों आप सबका आज के इस धमाकेदार वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे Royal Barcelona versus Pak I Care Badalona cricket match के Dream eleven team prediction के बारे में। सो दोस्तों इस मैच के लिए बेस्ट विनिंग टीम बना के दूंगा, पीछे रिपोर्ट बताऊंगा, कैप्टन एंड वाइस कैप्टन किसे बनाना है इसकी बात करेंगे, साथ ही कितने बल्लेबाज, कितने गेंदबाज, कितने ऑलराउंडर आपको अपनी टीम में लेने हैं, सब के बारे में डिटेल से चर्चा करेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप के पूरा एंड तक देखिएगा। सीरीज चल रही है यूरोपियन क्रिकेट सीरीज स्पेन दो हज़ार तेईस और इस सीरीज का ये छियालीसवां मैच है, जहां पे रॉयल बार्सिलोना का मुकाबला पाइक आई केयर बडलोना से होने जा रहा है। ये match Montjuic Olympic ground Barcelona में खेला जाएगा। मैच की जानकारी की बात करते हैं सो देखिए, Royal Barcelona versus Pak I Care Badalona match number forty six छह दिसंबर दो हज़ार तेईस को एक बज के पंद्रह मिनट पे ये मैच शुरू होगा मॉन्टजोइक ओलंपिक ग्राउंड बार्सिलोना में। मैच के पूर्वावलोकन की बात करते हैं सो देखिए, रॉयल बार्सिलोना ने इस श्रृंखला में छह मैच खेले और वे फिलहाल अंक तालिका में छठे स्थान पर है, जबकि पाक आई केयर बडलोना ने श्रृंखला में दस मैच खेले और वे पहले स्थान पर अपनी पकड़ मजबूत करने की कोशिश करेंगे। पिच रिपोर्ट की बात करते हैं सो देखिए, मॉन्टजोइक ओलंपिक ग्राउंड बार्सिलोना में ट्रैक काफ़ी संतुलित है, जिसमें बल्लेबाज और गेंदबाज दोनों को ही मदद मिल सकती है। पिछले तैंतालीस मैचों में इस मैदान पर पहली पारी का औसत स्कोर एक सौ बत्तीस रन है। लक्ष्य का पीछा करना मैदान पर पसंदीदा विकल्प होना चाहिए, क्योंकि पहले बल्लेबाजी करने वाली टीमों को सिर्फ चालीस परसेंट बार जीत प्राप्त हुई है। इस मैदान पर तेज गेंदबाज काफ़ी सफल रहे। हमारा सुझाव है कि आप अपनी टीम में अधिक से अधिक तेज गेंदबाजों को चुनें। अब बात करते हैं तीन बल्लेबाज विकेट कीपर की, तो पहला है शाहिद नाजिर, जिन्होंने पांच मैचों में तिहत्तर रन बनाए। दूसरा है मोहम्मद एहसान, जिन्होंने पांच मैचों में तीन सौ सैंतीस रन बनाए। तीसरा है नबिल केसर, जिन्होंने चार मैचों में तिरसठ रन बनाए। बात करें गेंदबाजों की तो पहला है हमजा हसीम, जिन्होंने तीन मैचों में उनसत्तर रन बना के तीन विकेट लिए। दूसरा है असद रबानी, जिन्होंने चार मैचों में दो रन बनाए, पांच विकेट लिए। तीसरा है आमिर शहजाद, जिन्होंने तीन मैचों में बारह रन बना के एक विकेट लिया। बात करें ऑलराउंडर खिलाड़ियों की तो पहला है सरजिल केसर, जिन्होंने तीन मैचों में छह रन बनाए, एक विकेट लिया। दूसरा है सिकंदर अली, जिन्होंने चार मैचों में अड़सठ रन बनाए। तीसरा है गुलरेज हुसैन, जिन्होंने तीन मैचों में बत्तीस रन बना के दो विकेट लिया। बात करें कप्तान और उपकप्तान के सुझाव की तो देखिए, कप्तान के तौर पे मोहम्मद एहसान को आपको सेलेक्ट करना है। पांच मैचों में तीन सौ सैंतीस रन ये बना चुके हैं। उपकप्तान के तौर पे आपको असद रबानी को सेलेक्ट करना है, जिन्होंने चार मैचों में दो रन बना के पांच विकेट लिए और लास्ट मैच में तीन विकेट लिए। दोनों टीमों के स्क्वाड की बात करते हैं सो आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे दोनों ही टीमों का स्क्वाड आपके सामने अवेलेबल है। अब बनी बनाई फैंटेसी टीम आपको बता देता हूँ। तो देखिए, विकेट कीपर के तौर पे मोहम्मद एहसान, शाहिद नाजिर और सुलेमान असजद को लेना है आपको। बल्लेबाज के तौर पे उमेर अहमद को लेना है। ऑलराउंडर के तौर पे सरजिल केसर और अली हसन को लेना है। गेंदबाज आप हमजा हसीम, आमिर शहजाद, असद रबानी, हसन अली और मौजम रफ़ीक को लेना है। कप्तान आप हजमा हमजा हसीम को बना सकते हो, उप कप्तान आप असद रबानी को बना सकते हो। सो, दोस्तों ये एक बनी बनाई फैंटेसी टीम थी जो मैंने यहाँ पे आपको प्रोवाइड की। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक करिए। चैनल पे पहली बार आए हो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में।